सिविल स्टेप के इस बेहतरीन मंच पर दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत अभिवादन। हर रोज की तरह उम्मीद करता हूं भाई आपकी जो तैयारियां हैं बड़े अच्छे से चल रही होंगी और आपके और आपके परिवार की सेहत अच्छी हो। दोस्तों इसकी मैं और मेरी पूरी जो टीम है वो कामना करती है। तो भाई आशीष जी का मैसेज है सबसे पहले आ चुका है, let's have cup of tea, आप जरूर पीजिए, मुझे तो आफ्टर द क्लास ही पीनी पड़ेगी। और भाई जितने भी विद्यार्थी आ रहे हैं सभी को गुड इवनिंग, बहुत बहुत जो है आपका स्वागत। अंजलि, कुछ नए स्टूडेंट्स भी लग रहे हैं आज, सूरज, कृष्णा, पवन शर्मा शायद नए लग रहे हैं, भरत भूषण, वैभव, निकिता, शीतल, निशांत, अनमोल कुंडल, देवाशीष, हाँ जी बहुत बढ़िया, हेमा ठाकुर, रुचि चौधरी, शिवानी भाटिया, हाँ जी, पंकज, माधुरी, भरत, भाई बहुत सारे जो विद्यार्थी आ चुके हैं जी, शोभित। तो चाहूंगा सेशन को एक बार जरूर दोस्तों जो है शेयर कर दें अपने सभी साथियों के साथ। और भाई आप एक घंटे का ये सेशन रहता है लगभग हमारा, तो आप अपना व्हाट्सएप का स्टेटस भी लगा सकते हैं ताकि और भी बच्चों तक और जो भी करंट अफेयर में दोस्तों रुचि रखते हैं लोग उन तक जो है ये सारी जो न्यूज है वो पहुंच पाए और उनको भी इनका लाभ मिल पाए। तो अगर आपने इसे अभी तक लाइक नहीं किया तो इसे लाइक भी जरूर कर दें। तो भाई शुरू करेंगे दोस्तों आज के विचार से। आज का विचार है दोस्तों, my life my choices my mistakes my lessons, not your business. बहुत बार ऐसा होता है कि लोग अपनी दोस्तों सजेशंस देने जो है बार बार आपके पास आते हैं, तो मैं ये आपको जरूर कहना चाहूंगा कि भाई अपने आप पे भरोसा रखें। दोस्तों जो भी शेड्यूल आपने जो है रखा है, जो भी अपने लिए सोच रखा है, जो भी आपने जो है अपना प्लान बना रखे हैं, बस उसी के ऊपर स्थिर रहें। अपनी जिंदगी में दो चार लोग जरूर ऐसे रखें दोस्तों जो आपको सही मार्ग पे सही सलाह दे सकें। हर किसी की सलाह मानकर आप जिंदगी में बहुत आगे नहीं जा पाएंगे। और आज का वोकैब ऑफ द डे है दोस्तों हुली। हुली का जो मतलब है दोस्तों, जब आप जो है बहुत ही ज्यादा किसी चीज के लिए कॉन्शियस हो, बहुत ही ज्यादा अच्छे से जो है उसे निभा पाए, तो उसे हम जो है हुली बोल दिया करते हैं। तो भाई शुरू करेंगे आज का सेशन। और आज का जो सेशन है दोस्तों जो है वो सबसे पहले हम चलेंगे धर्मशाला। और क्यों चलेंगे? क्योंकि भाई पहला क्वेश्चन ही वहां से जुड़ा है। तो भाई यहां पर सबसे पहले तो कुछ विद्यार्थियों के मैसेजेस आ रहे हैं कि सर आप जो है पहले न्यूज लेकर आए बाद में क्वेश्चन। तो भाई जो मैं सभी विद्यार्थियों से कहना चाहूंगा बाकी भी अपना विचार जरूर दें, आपके विचार जो हैं बाद में कमेंट बॉक्स में मैं जरूर देखूंगा। और भाई आपके जो विचार हैं वो बड़े ही जो है हम ध्यानपूर्वक है पढ़ते हैं, तो जरूर है हम जो है आज के सेशन के बाद है अपना विचार दें। और पहला जो प्रश्न है वो आज का ये जुड़ा है दोस्तों हमारा हिमाचल से। तो ऑब्वियसली बात हिमाचल की न्यूज है, तो इनमें से कौन सा जो हिमाचल प्रदेश का शहर है दोस्तों जहां पर बड़ी जल्दी 10 चार्जिंग जो स्टेशन हैं इलेक्ट्रिक गाड़ियों के लिए और टू व्हीलर्स के लिए है दोस्तों, जिसकी शुरुआत होने वाली है। तो भाई यहां पर जो है किस शहर की बात कर रहे हैं ऑलरेडी आपको मैं बता भी चुका हूं। तो भाई यहां पर जब हम बात कर रहे हैं दोस्तों कि दोस्तों यहां पर 10 इलेक्ट्रिक जो है स्टेशंस लगेंगे, चार्जिंग स्टेशंस लगेंगे इलेक्ट्रिक और जो है गाड़ियां और टू व्हीलर्स के लिए। तो भाई मुझे बड़े सारे प्रश्न हैं ऐसे जहां पर हमने बात की है दोस्तों हाईएस्ट चार्जिंग स्टेशन की, हाईएस्ट थिएटर की, हाईएस्ट पोस्ट ऑफिस की, उन सभी जो है क्वेश्चंस को साथ साथ है मुझे जल्दी से बता दें। तो इसका जो उत्तर है दोस्तों लगभग सभी विद्यार्थियों को मैं बोल चुका हूं, धर्मशाला है। तो भाई हिमाचल के जो है ऑब्वियसली बात है हम बहुत बार कर चुके हैं, जो भारत सरकार ने दोस्तों जो है 115 एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स की जो एक लिस्ट रखी है कि भाई इन डिस्ट्रिक्ट्स को जो है हम जो भारत में एक मॉडल के तौर पे है प्रस्तुत करने वाले हैं, उनमें से दोस्तों धर्मशाला भी एक है। बहुत बार आपके साथ जो है इस तरह की चर्चा होती है कि शिमला में दोस्तों एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट या फिर जो है जो जो हम यहां पर एक वर्ड मुझे वो याद नहीं आ रहा क्या बोलते हैं दोस्तों कि जो हमने स्मार्ट सिटी, हाँ जी, तो स्मार्ट सिटी के तहत है जिन शहरों का डेवलपमेंट करने हैं तो उनमें से हिमाचल की ये जो दो शहर हैं धर्मशाला और शिमला, तो भाई उसके तहत जो है ये इलेक्ट्रिक जो स्टेशन हैं, चार्जिंग जो स्टेशन हैं यहां पर लगाए गए हैं। और दूसरा आप सबको पता है कि Dharamshala is one of the दोस्तों जो सबसे अच्छी जो टूरिज्म को लेकर जो है डेस्टिनेशन है, ताकि लोग अगर भविष्य में यहां आए तो उनको भी किसी तरह की तकलीफ ना हो। तो यहां पर सबसे पहले तो ये तस्वीरें देख लेते हैं दोस्तों, ये यहां पर दोस्तों लगेंगे, अभी लगे नहीं है। और दोस्तों इस जो इलेक्ट्रिक स्टेशंस को जो है लगाएगी कौन, इसको लगाएगी भेल, भारत हैवी इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड ने दोस्तों ये जो स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के तहत यहां पर इसे लगाने का फैसला किया है। और हर जो स्टेशन में दोस्तों एक एक पॉइंट होगा for the charging four wheelers and जो पांच जो पॉइंट्स होंगे वो टू व्हीलर्स के होंगे। मतलब जैसे कि अगर आप इसको एक इलेक्ट्रिक चार्जिंग पॉइंट मानते हैं तो यहां से एक जो है दोस्तों जो गाड़ी है उसको जो है चार्ज किया जा सकेगा और पांच जो है टू व्हीलर्स को चार्ज किया जा सकेगा। तो अगर हम टोटल गिनती करें तो दोस्तों टोटल जो गिनती के हिसाब से हम देखें तो टोटल 50 टू व्हीलर्स एक ही टाइम पीरियड पे हो सकते हैं और 10 गाड़ियां हैं वो चार्जिंग एक ही टाइम पीरियड पे हो सकती हैं। इसके अलावा अगर मैं पूरे देश की बात करूं, क्योंकि ये तो अब यहां पर दोस्तों लगेगा आ, हमारे धर्मशाला में, यहां पर साथ साथ स्टूडेंट जो लिख रहे हैं कि sir highest tap water connectivity जो है वो तैशीगंग है चंबा में, और भाई डील विद स्काइप ये कल ही बात की थी भरत भूषण, बहुत बढ़िया, ठीक है भाई, जो साथ साथ उत्तर दे रहे हैं बहुत अच्छा लग रहा है। और भाई नए विद्यार्थियों को खास तौर पे बोलना चाहूंगा, कॉपी पेन लेके बैठे दोस्तों कॉपी पेन अगर आपके पास नहीं होगा तो बहुत सारी जानकारियां आप मिस कर देंगे। तो कुछ और जानकारी देख लेते हैं। तो भाई जैसे कि हम अगर भारत की बात करें तो 1 अप्रैल 2022 को हमारे जो ट्रांसपोर्ट मंत्री हैं नितिन गडकरी जी, उन्होंने जो जानकारी दी थी लगभग आज से दो तीन महीने पहले, तो दोस्तों भारत में टोटल 1700 जो चार्जिंग स्टेशंस हो चुके हैं। तो भारत भी जो है दोस्तों इस इलेक्ट्रिक गाड़ियों के युग में आहिस्ता आहिस्ता प्रवेश कर रहा है और operational in public places across the country. तो 1700, तो अब ऑब्वियसली बात है टूरिज्म जैसे जो स्टेट्स हैं, हिमाचल है दोस्तों या उत्तराखंड है या फिर आप ले लीजिए तमिलनाडु, तो वहां पर जो है इनकी संख्या है ज्यादा होनी चाहिए। और मैं अगर बात करूं, क्योंकि दोस्तों दिल्ली का इलाका है, तो भारत में ऑब्वियसली बात सबसे ज्यादा जो इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़ी सहूलतें हैं वो एनसीआर में सबसे पहले पहुंचेंगी। तो भारत का पहला जो ये जो इलेक्ट्रिक स्टेशन है दोस्तों, इसको जो है इसी जनवरी में खोला गया था दोस्तों 100 चार्जिंग पॉइंट्स के साथ for the two four wheelers. जैसे धर्मशाला में तो 10 चार्जिंग स्टेशन होंगे, यहां पर ऑलरेडी खुल चुका है फोर व्हीलर्स के लिए 100 चार्जिंग पॉइंट्स। और दोस्तों ये गुड़गांव के सेक्टर 52 में जो है इसकी शुरुआत की गई थी। तो पहला गुड़गांव में खुला, पूरे भारत में जो है इसी दोस्तों सात आठ महीनों में 1700 से ज्यादा शुरू हो चुके हैं। और अगर मैं बात करूं धर्मशाला में अब ये जो 10 जो ईवी इलेक्ट्रिक जो चार्जिंग स्टेशन है भेल द्वारा, जो याद रखें ये दोस्तों भेल भारत हैवी इलेक्ट्रिक लिमिटेड द्वारा इनकी शुरुआत की जाएगी। तो भाई यहां पर बहुत सारे क्वेश्चंस बताए हैं बच्चों ने हिमाचल को लेकर। प्रेमलाल को मेघदूत अवार्ड मिला, highest electric wheeling charging station Kaza में है भाई, जो FAME scheme for electric vehicle ये स्कीम है हिमाचल गवर्नमेंट की, रूफ टॉप सोलर पावर को लेकर जो है वो ऊना में खुला है। भाई सभी को जो है एक बार माइंड में और रीडिंग में जरूर रख लें। फिर दूसरा जो क्वेश्चन है वो हमारे हिमाचल के कृषि से जुड़ा है दोस्तों। कृषि मंत्री सबसे पहले तो बता दें भाई हमारे प्रदेश के कौन है। तो एक प्रश्न जो है, प्रश्न दोस्तों है कि लगभग एक न्यूज, एक दोस्तों आंकड़ों के अनुसार, क्योंकि अभी गवर्नमेंट ऑफ हिमाचल चाहती है कि भाई एग्रीकल्चर को प्रमोट किया जा सके, एग्रीकल्चर से जुड़ी स्कीम्स को लोगों तक जो है पहुंचाया जा सके, उनके लाभ जो है लोगों तक पहुंचाए जा सके। तो ये रिपोर्ट बोलती है कि हिमाचल में लगभग दोस्तों नौ लाख चवालीस हजार जो हेक्टेयर है जमीन की वो अंडर कल्टीवेशन है। और दोस्तों ये लगभग हिमाचल की जीडीपी का लगभग लगभग साढ़े तेरह प्रतिशत से भी ज्यादा इसका कंट्रीब्यूशन है हिमाचल की टोटल जीडीपी में। फिर दूसरा पॉइंट है कि दोस्तों प्राकृतिक खेती, खुशहाल किसान योजना जो है, इस तरह की योजनाओं को हिमाचल में प्रदेश में इंप्लीमेंट किया जा रहा है ताकि दोस्तों नेचुरल फार्मिंग को, नेचुरल फार्मिंग का जिक्र काफी बार करते हैं हम, रिसेंटली आप सभी को याद होगा सूरत में भी जो है उसका एक कॉन्क्लेव हुआ था दोस्तों, तो उसको प्रमोट करने के लिए ये सारी स्कीम्स प्राकृतिक खेती और खुशहाल किसान योजना को लोगों तक जो है लेके हिमाचल गवर्नमेंट आई है। तो भाई यहाँ पर सबसे पहले बता दें करेक्ट कौन सा है, पहला, दूसरा, दोनों या दोनों गलत हैं। और भाई यहाँ पर मैं सबसे पहले ही आपसे पूछना चाहूँगा, जब मैं बात कर रहा हूँ नेचुरल फ़ार्मिंग की दोस्तों, तो उसका पितामह किसे कहा जाता है भारत में? क्योंकि तीन चार दिन पहले ही मैंने बात की थी और उनको जो है दोस्तों कई वर्ष पहले पद्मश्री का अवार्ड भी मिला था, तो उनका नाम ज़रूर बता दें। और यहाँ पर अगर हम बात करें, दोनों जो पॉइंट्स हैं बिल्कुल दुरुस्त हैं, बिल्कुल ठीक है। और यहाँ पर जो है तोमर साहब हैं जो, और हिमाचल के जो है, किसी ने बताया नहीं अभी तक दोस्तों, हिमाचल की अगर हम बात करें, हिमाचल के जो हमारे एग्रीकल्चर मिनिस्टर, उनका नाम है वीरेंद्र वीरेंद्र कुंवर, वेरी गुड, हाँ जी। और अगर मैं भारत की बात करूँ तो दोस्तों वो जो है हमारे नरेंद्र सिंह जो तोमर साहब हैं, तो वो हमारे कृषि मंत्री हैं। तो बहुत बढ़िया भाई, यहाँ पर जो है बच्चों ने मुझे बता दिया कि भाई एग्री ज़ीरो बजट फ़ार्मिंग जिसे कहा जाता था या नेचुरल फ़ार्मिंग, उसके पितामह के रूप में जो है हम सुभाष पालेकर जी को जानते हैं। बहुत बढ़िया, ठीक है। तो भाई इससे जुड़ी कुछ और इंफॉर्मेशन भी देख लेते हैं। सबसे पहले तो हमने ये बात कर ही ली है दोस्तों, इनोवेटिव एफर्ट, तो एफर्ट लगाए जा रहे हैं इसके लिए लगभग एग्रीकल्चर सेक्टर में ही हिमाचल गवर्नमेंट जो है बजट में उसने 628 करोड़ का जो है दोस्तों अलग से सेक्शन रखा है, ताकि एग्रीकल्चर, क्योंकि अगर हम बात करें सिर्फ़ हिमाचल ही नहीं दोस्तों, ज्यादातर जो भारत के स्टेट्स हैं तो जहाँ पर लगभग 60 60 70 70 प्रतिशत लोग जो हैं डायरेक्टली या इनडायरेक्टली कृषि पर निर्भर हैं, तो वहाँ पर एग्रीकल्चर से इनकम आना बहुत ही ज्यादा जो है, जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों तभी जो है लोगों की जो पर कैपिटा जो है, उन लोगों की जो प्रति व्यक्ति आया है वो पॉजिटिवली आगे बढ़ सकती है। तो यहाँ पर कुछ आंकड़े जैसे कि मैंने बता दिया आपको, 628 crore has been made for the agriculture sector, और लगभग 70 प्रतिशत जो जनता है दोस्तों वो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली एग्रीकल्चर या इससे जुड़े और जो है सेक्टर से, चाहे वो दोस्तों किसी भी तरह का खेती हो, चाहे वो सेब की खेती हो, चाहे वो फूलों की खेती हो, ठीक है, तो वहाँ पर वो डिपेंडेंट है। तो यहाँ पर ये स्कीम प्राकृतिक खेती और खुशहाल किसान योजना है, इनको इंकरेज करने के लिए दोस्तों नेचुरल फ़ार्मिंग को ऑलरेडी इसकी जो शुरुआत है हिमाचल गवर्नमेंट कर चुकी है। और इसका जो ऑब्जेक्टिव है स्कीम्स का, to enhance the farmers income by reducing the cost of crop production and to save the soil and humans from the harmful effect of the chemical fighter. Obviously बात है, जब नेचुरल फ़ार्मिंग की बात करते हैं दोस्तों, वही दो चार हमें बातें हमेशा सुनने को मिलती हैं। भाई हमें सॉइल का कंजर्वेशन करना है, हमें जो है दोस्तों फॉरेस्टेशन है, डिफॉरेस्टेशन को जो है बचाना है, पेस्टिसाइड्स के बिना जो है अपना खाना जो है पकाना है, लोगों की हेल्थ के ऊपर सोचना, ये सारे फैक्टर्स हैं आपको साथ साथ पता होने चाहिए ही चाहिए। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ हिमाचल प्रदेश के दोस्तों, मेन इंपॉर्टेंट एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स की, तो यहाँ पर जो है राइस है, वीट है, मेज है, ये मुख्य तौर पे ज्यादातर इनकी खेती की जाती है। इसके अलावा दोस्तों मूंगफली है, सोयाबीन है, सनफ्लावर है, ये खरीफ, खासतौर पे ये खरीफ सीजन की फसलें हैं हिमाचल में। और and rape seeds, mustard and toria in the rabi season. और दोस्तों साथ ही साथ ये ऑयल सीड क्रॉप्स भी बड़ी महत्वपूर्ण है। और इसके साथ साथ ये उड़द की दालें, bean, moong, rajma in the kharif season and gram lentil in rabi are important pulse crop of the state. तो थोड़ा सा सीजन वाइज राबी में, खरीफ में, स्प्रिंग में कौन कौन सी मुख्य फसलें प्रदेश में उगाई जाती हैं, उनको भी मैंने साथ साथ इसमें इंक्लूड कर दिया है जी। तो दोस्तों ये बड़ा ही महत्वपूर्ण है। इस पूरे क्वेश्चन से मैं आपको एक तो ये दो पॉइंट्स हैं, इनको जरूर याद रखने को कहूंगा, क्योंकि जो है ये एक बेसिक आंकड़ा है, स्टैटिक आंकड़ा है, और ये दो स्कीम्स हैं जहां पर नेचुरल फार्मिंग को प्रमोट कर रही है हमारी प्रदेश की सरकार। तो ये बड़ी महत्वपूर्ण जानकारी है। कभी कभार प्रश्न सीधे तौर पे नहीं आ पाता, लेकिन इनडायरेक्टली दोस्तों किसी भी तरीके से आपको कल को सब्जेक्टिव एग्जाम में ये आंकड़ों की जरूरत पड़ सकती है और वहां पर हम इसका लिखना बड़ा इंपॉर्टेंट है जी। तो दोस्तों ये दो न्यूज थी आज हिमाचल से। इसके बाद हम चलेंगे हमारे दूसरे सेक्शन पर, जहां पर राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय खबरों से जो है हम रूबरू होंगे। उम्मीद करता हूं दोनों के दोनों जो प्रश्न है आपको अच्छे से याद आ गए होंगे। और भाई भरत भूषण ने एक अच्छी जानकारी दी है कि सर फूड सेफ्टी इंडेक्स में हिमाचल प्रदेश का फोर्थ रैंक था। ई उडैन जो पोर्टल था दोस्तों वो भी हिमाचल में हॉर्टिकल्चर फार्मर्स के लिए था। बहुत बढ़िया, हाँ जी ठीक है। तो भाई बड़ी सारी जानकारियां जो स्टूडेंट्स लेकर आते हैं, बड़ा अच्छा लगता है, हर जानकारी बच्चों को याद है। एटलीस्ट मैं तो ये उम्मीद करता हूं दोस्तों, अगर याद नहीं भी है, कहीं अगर आपकी कॉपी साइड में खुली है तो उसको अगर आप देख देख के भी बता रहे हैं तो मुझे अच्छा लगेगा, क्योंकि एटलीस्ट आपकी रिवीजन तो हो रही है ना। और दोस्तों आपकी रिवीजन सिर्फ आप तक सीमित नहीं है, बड़े सारे और भी स्टूडेंट्स हैं इसको देख रहे हैं, रिवाइज कर रहे हैं बार बार। तो भाई जो जीके है, जो हमारा current affair, it is all about revision, revision and revision, और इसमें कुछ नहीं होता। और मेरी हमेशा कोशिश है कि साधारण भाषा में कठिन से कठिन प्रश्न को भी आपको समझाया जाए। तो आगे बढ़ेंगे सेशन को दोस्तों, सेशन को शेयर और लाइक है जो है जरूर जो है करते रहें, उसमें किसी भी तरह की कंजूसी ना यूज करें। नब्बे से ज्यादा विद्यार्थी हैं, लगभग चालीस ही लाइक्स आ चुके हैं। तो वही मुझे लगता है कि बड़े सारे विद्यार्थी या तो भूल चुके हैं या शायद वो लाइक करना ही नहीं चाहते। मैं चलूंगा आगे जो है हमारे दोस्तों अगले प्रश्न पे। और भाई अगला जो क्वेश्चन है, ठीक है, यहां पर वैसे हिमाचली आ गया दोस्तों, यहां पर आना चाहिए था हेडलाइंस। हाँ जी, तो भाई यहां पर पहला क्वेश्चन जो जुड़ा है हमारी डिफेंस मिनिस्ट्री से जुड़ा है। तो भाई डिफेंस मिनिस्ट्री ने टारगेट रखा है कि भाई हम आने वाले भविष्य में लगभग एक लाख पचहत्तर हजार करोड़ का जो है एक्सपोर्ट करेंगे भाई डिफेंस सेक्टर में, ठीक है। तो भाई डिफेंस की जो प्रोडक्शन करेंगे, सॉरी मैंने जो एक्सपोर्ट बोला, डिफेंस का प्रोडक्शन करेंगे। तो दोस्तों ये जो लक्ष्य है एक लाख पचहत्तर हजार करोड़ का डिफेंस प्रोडक्शन करना, तो भाई ये कौन से साल तक संभव हो पाएगा, कौन सा जो साल है इसके लिए लक्ष्य रखा है, दो हज़ार चौबीस, दो हज़ार छब्बीस, दो हज़ार पच्चीस और दो हज़ार अट्ठाईस। तो भाई आत्मनिर्भरता की जब बात करते हैं दोस्तों, और पिछले कुछ समय में खास तौर पे हम देखें बड़ी सारी रिपोर्ट्स आई हैं डिफेंस से जुड़ी हुई, और अब भारत की दोस्तों बड़ी सारी जो पब्लिक सेक्टर यूनिट्स हैं डिफेंस से जुड़ी हुई और जो है बड़े स्तर पे मैन्युफैक्चरिंग कर रही है। दोस्तों एक्सपोर्ट्स के बड़े स्तर पे ऑर्डर्स मिल रहे हैं। मैं उम्मीद करूंगा आपको ब्रह्मोस के ऑर्डर्स याद होंगे फिलीपींस को लेकर, आपको जो मॉरिशस के ऑर्डर्स याद होंगे दोस्तों हमारे हेलीकॉप्टर्स को लेकर, इसके अलावा वियतनाम जैसे और भी कई सारे महत्वपूर्ण कंट्रीज हैं जो अब जो है भारत से दोस्तों ये बहुत सारे जो प्रोडक्ट्स हैं, बहुत सारे जो डिफेंस जो इक्विपमेंट्स हैं वो खरीदना चाहते हैं। तो भाई सबसे पहले तो इसका उत्तर देख ले। इसका जो उत्तर है 2025 है, कुछ विद्यार्थी 2026 लिख रहे थे, तो भाई 25 जो है फिलहाल एक जो है हमने टारगेट रखा है भारतीय गवर्नमेंट ने, डिफेंस मिनिस्ट्री ने। और दोस्तों जो है ये टारगेट जो है हमारे एक कार्यक्रम के तहत हमारे जो मंत्री साहब हैं, डिफेंस मिनिस्टर हैं, उन्होंने जो है इस कार्यक्रम में इस टारगेट के बारे में है लोगों को, डिफेंस को बताया। तो भाई सबसे पहले तो मैं बता दूं दोस्तों, रिसेंटली एक आंकड़ा बोलता है कि भारत का जो डिफेंस एक्सपोर्ट है, यहां पर मैं प्रोडक्शन की बात नहीं कर रहा, मैं सिर्फ एक्सपोर्ट की बात कर रहा हूं। ऑब्वियसली बात दोस्तों जो एक्सपोर्ट होगा उसका मैन्युफैक्चरिंग में भारत में ही होगा, तो भाई डिफेंस एक्सपोर्ट्स है वो लगभग 8,434 करोड़ हो गया दोस्तों, 2020-21 के आंकड़े बोलते हैं। एंड 9115 था दोस्तों 2019-20 में, और अगर मैं 2015-16 की बात करूं तो ये सिर्फ 2000 करोड़ था। जब भी हम इस गवर्नमेंट में दोस्तों किसी भी आंकड़े की तरफ नजर करते हैं तो एक आंकड़ा 2014-15 का जरूर दे दिया जाता है, और वो आंकड़ा इसलिए दे दिया जाता है कि भाई गवर्नमेंट बताना चाहती है कि भाई पिछली सरकार के टाइम पीरियड में कितनी जो है भारत की प्रगति थी और पिछले 8-10 साल में कितनी प्रगति हुई है। तो यहां पर लगभग बात करें 2020-21 की तो लगभग 8,500 करोड़ का सिर्फ और सिर्फ एक्सपोर्ट हो रहा था। भाई यहां पर आगे बढ़ने से पहले मैं कुछ विद्यार्थियों से पूछना चाहूंगा कि बफर हो रहा है भाई, सभी स्टूडेंट्स के लिए बफर हो रहा है या कुछ ही विद्यार्थी जो है इससे जो है ग्रसित हैं? तो भाई मैं साथ ही साथ हमारी टेक्निकल टीम को भी बोलना चाहूंगा कि भाई इस बफर के बारे में थोड़ा देख लें। तो करण को बोलना चाहूंगा भाई करण शिशपाल जी को पूछ लें कि बफरिंग की जो समस्या क्यों हो रही है, और यहां पर जो है आ, मैं चाहूंगा जल्दी से जो उनको आप बता दें। और यहां पर कुछ जो है दोस्तों आ, मैं कुछ यहां पर जो है I hope so जो है कुछ टेक्निकली मैंने कुछ जो थोड़ा बहुत मैं मुझे जान मैं जानता हूं, मुझे कुछ किया तो है, let's see कि वो जो बफरिंग की जो समस्या है वो खत्म हो पाएगी या नहीं हो पाएगी। तो भाई जो I hope so जिनको बफरिंग लग रही थी एक बार जल्दी से बता दें भाई अभी सब कुछ सही चल रहा है कि नहीं चल रहा। हाँ जी ठीक है, ओके रिपोर्ट है कि नहीं है, ठीक है। तो भाई जो है गुड टू गो सर, चलिए बहुत बढ़िया, अभी बफरिंग जो है सही हो चुकी है। तो दोस्तों ये जो हमारी डिफेंस एक्सपोर्ट है लगभग साढ़े आठ हजार करोड़ है 2020-21 में, और अब इन्होंने कहा है according to defence ministry Rajnath Singh ने दोस्तों टारगेट रखा है 2025 तक का कि एक लाख पचहत्तर हजार जो करोड़ है इसका हमें प्रोडक्शन करना है दोस्तों, जिसमें कि पैंतीस हज़ार करोड़ का सिर्फ़ और सिर्फ़ एक्सपोर्ट होगा। एक लाख पचहत्तर हज़ार करोड़ में पैंतीस हज़ार करोड़ का एक्सपोर्ट। तभी तो दोस्तों हम जो है आत्मनिर्भर इन डिफेंस हो पाएँगे। अब आत्मनिर्भर हो सकता है दोस्तों भविष्य में हो भी जाए, क्योंकि बड़ा मुश्किल है, क्योंकि दोस्तों जो टेक्नोलॉजीज अभी अमेरिका के पास अभी ठीक हो चुके हैं जी, हाँ जी, तो अभी जो अमेरिका के पास है, इसराइल के पास है, इसके अलावा जो रशिया के पास है दोस्तों फ़िलहाल काफ़ी पीछे हैं। मैं एक दो दिन पहले आपको बता रहा था भारत का दोस्तों जो जो नेवल हमारा जो इंडियन नेवल हमारा जो एयरक्राफ्ट कैरियर है, जो विक्रांत तो अभी अगस्त में दोस्तों इंक्लूड हो रहा है। हमने उस दिन भी बात की थी विक्रमादित्य की, जो दोस्तों हमने रशिया का जो खरीदा था और उसको रशिया ने दूसरे विश्व युद्ध ने यूज किया था। तो काफ़ी सारी टेक्नोलॉजीज में हम पीछे भी हैं, लेकिन फिर भी दोस्तों दुनिया के कुछ ऐसे कंट्रीज़ हैं जिनके लिए हम सस्ता सामान बना सकते हैं। जैसे उनमें से हम जैसे कि एक इसका एक वाइस वर्सा एग्जांपल दे रहा हूँ दोस्तों, इजराइल जैसा कंट्री बड़े स्तर पे अपना जो पैसा है वो फॉरेन जो रिजर्व है कमाता है हथियार बेचकर, और उसका बड़ा रीजन है दोस्तों वो फ्रांस और अमेरिका के मुकाबले बड़े सस्ते रेट्स के ऊपर हथियार बेचते हैं। तो हो सकता है कि भारत भी उसी स्ट्रेटेजी को आगे लेके जा सके और पैंतीस हज़ार करोड़ का सिर्फ़ यहाँ पर इन्होंने एक्सपोर्ट का टारगेट रखा है। तो भाई अब ये जो डिफेंस से जुड़ी पीएसयूज हैं दोस्तों, इन्होंने कहा है कि इसका मेजर रोल रहेगा। तो अब डिफेंस से जुड़ी पीएसयूज, पब्लिक सेक्टर यूनिट्स, अब ये कौन कौन सी हैं, है ना, हम थोड़ा ये भी देख लेते हैं। तो दोस्तों ये जो डिफेंस से जुड़ी पीएसयूज हैं इनमें जैसे कि Hindustan aeronautic limited, Bharat electronic limited, Bharat dynamic limited, Bharat earth movers limited, Mishra Dhatu Nigam limited, Mazagon dock ship ship builders limited, garden reach ship builders and engineers limited, Goa shipyard limited, Hindustan ship limited. तो दोस्तों ये पी, नो पीएसयूज तो ऑलरेडी काम कर रही है। और अभी दो तीन महीने पहले की जो न्यूज थी कि भाई अब जो है मोदी जी ने कहा था कि हम सात और नई जो है पीएसयू है दोस्तों डिफेंस से जुड़ी लेके आ रहे हैं, तो इनके नाम भी इन्होंने दे दिए थे, जैसे कि munitions India, armed vehicles Nigam, advance weapons and equipment India, Yantra India, troop comforts, India Optal और ग्लाइंडर्स इंडिया। तो दोस्तों ये सात जो है इन्होंने अभी दो तीन महीने पहले का ये जो कटिंग है और यहाँ पर इन्होंने मोदी जी ने दोस्तों इसकी घोषणा की थी और नौ जो ऑलरेडी हमारे यहाँ पर डिफेंस में ऑलरेडी मैन्युफैक्चरिंग में है काम कर रही हैं। तो भाई इनका एक बड़ा जो रोल है वो रहने वाला है। यहाँ पर मैं खास तौर पे विद्यार्थियों को बोलना चाहूँगा, बताना चाहूँगा दोस्तों, ये एक्स्ट्रा जो इंफॉर्मेशन है आपको हो सकता है कि पीडीएफ में ना मिले, तो भाई ये क्लास के बाद ये जो पीडीएफ भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ तो इसको भी ध्यान से थोड़ा देख लिया कीजिए। बहुत सारी जानकारी उसमें नहीं मिल पाती, बड़ी सारी एक्स्ट्रा जानकारी है यहाँ पर देने की मेरी कोशिश रहती है, तो उसको भी साथ साथ है आप डाउनलोड करके है देख सकते हैं। तो ये सभी जो है हमारी डिफेंस से जुड़ी जो है वो पीएसयूज हैं। तो भाई टारगेट है 2025 तक का एक लाख पचहत्तर हजार करोड़ का जो है प्रोडक्शन करना और उसमें से पैंतीस हजार करोड़ है हमें एक्सपोर्ट करना है। तो भाई चलेंगे अगले प्रश्न पे। अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों, उससे पहले चलिए एक और जो है इससे जुड़ा एक फैक्ट बता देता हूं कि भाई फिलहाल कुछ ही महीने पहले की बात है, अप्रैल 2022 में दोस्तों जो सिपरी है, सिपरी का नाम तो आपको जरूर पता होगा, स्टॉकहोम इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ दोस्तों रिसर्च इंस्टीट्यूट, तो इसकी एक रिपोर्ट के मुताबिक यूएसए और चाइना के बाद भारत तीसरा बड़ा दोस्तों जो है स्पेंडर है जो डिफेंस के ऊपर अपना पैसा खर्च करता है और 50% defence exports go to Myanmar. और फिलहाल हमारा जो भी एक्सपोर्ट हो रहा है डिफेंस में 50% ज्यादा उसका म्यांमार को जा रहा है। तो ये भी जो फैक्ट है साथ साथ याद रखें। फिर हम चलेंगे दोस्तों तीसरे प्रश्न पे जो कि एक रिपोर्ट से जुड़ा है, तो रिपोर्ट एंड इंडेक्सेस से जुड़ा है। और दोस्तों ये इंडेक्सेस कौन सा है और उसके बारे में बात करेंगे। उससे पहले साथ साथ सभी विद्यार्थियों से पूछना चाहूंगा कि भाई अभी किसी तरह का कोई बफरिंग तो नहीं हो रहा, सब कुछ अच्छे से समझ आ ही रहा है कि नहीं आ रहा। और साथ ही साथ भाई सेशन को बिना किसी कंजूसी के शेयर लाइक है जरूर है साथ साथ करते रहें। तो बहुत बढ़िया भाई, क्वेश्चन जो है क्वेश्चन को समझने के साथ साथ है सब कुछ है समझा करें। हाँ जी बहुत बढ़िया, हाँ जी ठीक है। तो भाई अगला जो क्वेश्चन है वो जुड़ा है दोस्तों हमारे जेंडर गैप इंडेक्स 2022 से जुड़ा हुआ और इससे जुड़े अब ये तीन पॉइंट्स इन्होंने बोले हैं और इन तीन पॉइंट्स में हम बताएंगे दोस्तों इनकरेक्ट कौन सा है। इनकरेक्ट जो है दोस्तों पहला जो पॉइंट है कि ये जो ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स है, ठीक है, तो इसमें इसको दोस्तों इसके इनको जिन पैरामीटर्स के ऊपर जो है देशों की अलग अलग जो रैंकिंग दी है, तो दोस्तों चार मुख्य तौर पे ये इंडिकेटर्स हैं जिसमें इकोनॉमिक पार्टिसिपेशन एंड अपॉर्चुनिटी है, फिर दूसरा एजुकेशन अटेनमेंट है, तीसरा हेल्थ है, हेल्थ एंड सर्वाइवल है, और चौथा है पॉलिटिकल एम्पावरमेंट। तो भाई कोई इंडेक्स आएगा ना, उसके कुछ तो पिलर्स होंगे ना, कुछ ना कुछ पैरामीटर्स होंगे। तो इन्होंने पहला पॉइंट बोल रहे हैं कि ये जो ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स है इसमें चार पिलर्स के ऊपर ये रैंकिंग दी है। दूसरा, भारत का जो रैंक है 146 नेशंस में 140 रैंक है। और तीसरा दोस्तों इसमें आइसलैंड ने फर्स्ट जो है स्थान हासिल किया है और उसके बाद फिनलैंड है, फिर नॉर्वे है, फिर न्यूजीलैंड है और फिर स्वीडन है। तो भाई यहां पर आप बताएं कि इनमें से इनकरेक्ट कौन सा है, पहला, दूसरा, दूसरा और तीसरा, या पहला और तीसरा। इनकरेक्ट आपको बताना है। और यहां पर जो विद्यार्थियों ने बताया कि सर 135 रैंक है, भाई बहुत बढ़िया। इसका मतलब अगर इनकरेक्ट की बात करें दोस्तों जो है यहां पर इसका उत्तर बात करें भी, मतलब सिर्फ ये जो है इनकरेक्ट है, बाकी दोनों पॉइंट्स हैं बिल्कुल दुरुस्त है, क्योंकि भारत का रैंक दोस्तों वो कितना है 135 है। तो सबसे पहले तो हम बात करेंगे दोस्तों इस ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स के बारे में। तो भाई सबसे पहले तो मैं बात करना चाहूंगा दोस्तों, अगर किसी भी तरह का कोई इंडेक्स आ रहा है, आप उसको पढ़ाई कर रहे हैं उसके बारे में, दोस्तों दो तीन चीजें बड़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है, ध्यान रखें। अब देखिए दोस्तों सबसे पहली बात तो यह महत्वपूर्ण है कि ये जो कोई भी इंडेक्स जिसकी भी आप बात कर रहे हो, तो वो जो इंडेक्स है उसे इशू कौन कर रहा है, कौन सी जो संस्था है दोस्तों उसे जारी कर रही है। दूसरा, भारत का जो रैंक है अभी कितना है उसमें, ये बड़ा महत्वपूर्ण है। और ऑब्वियसली बात है, जब हम भारत के रैंक की बात करते हैं, वैसे तो भाई ज्यादातर हम भी कोई बहुत जो है दोस्तों बेटर कंट्रीज में तो आते नहीं है ना, चाहे वो अब ये जो इंडेक्स है जहां पर हम बात कर रहे हैं दोस्तों ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स की, तो भाई हम ना जब काफी पीछे हो जाते हैं बहुत सारे इंडेक्सेस में, तो फिर हम कंपेयर करते हैं कि भाई पाकिस्तान कहां था, बांग्लादेश कहां था, भाई म्यांमार कहां था, हम अपने पड़ोसियों से कहां पर जो है ब्रिक्स में कहां पर है, सार्क में कहां पर है, तो वो थोड़ी सी हमें जो थोड़ी सी खुशी मिल जाती है उस इंडेक्स को देख के, क्योंकि ज्यादातर पाकिस्तान, नेपाल जैसे कंट्रीज हमसे पीछे ही होते हैं, ठीक है। तो ये तीन चार चीजें बड़ी महत्वपूर्ण हैं, आप उनको जरूर देख लिया कीजिए। तो अब हम बात करेंगे इस प्रश्न की। तो भाई यहां पर ये जो जेंडर जो ग्लो, दोस्तों जो ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स है, तो भारत का जो रैंक है वो 135 है दोस्तों। और ये जो पांच इंडिकेटर्स हैं जिनकी हम बात कर रहे हैं, चार इंडिकेटर्स, तो इसमें जो है दोस्तों इकोनॉमिक पार्टिसिपेशन एंड अपॉर्चुनिटी, कि भाई कितना स्टार्टअप्स को लेकर, एंटरप्रीन्योरशिप को लेकर, बिजनेस को लेकर है लोगों को मौके मिल पाते हैं, एजुकेशन को लेकर कितना लोगों में जो है अटेंशन है, अवेयरनेस है, हेल्थ एंड सर्वाइवल को लेकर, और पॉलिटिकल लोग कितने एम्पावरमेंट हैं। तो ये चार मुख्य तौर पे दोस्तों इंडिकेटर्स हैं जिसके बेस्ड जो है ये हमारा ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स है, इसको जारी किया गया। अब जैसे हम बात कर रहे थे दोस्तों लास्ट ईयर, अब ये जो इंडेक्स आया है 2022 का आया है, इसमें हम 135 हैं। और लास्ट ईयर की मैं बात करूं, लास्ट ईयर दोस्तों हमारी जो पोजीशन थी और भी खराब थी। लास्ट ईयर हम 140 नंबर में थे, लेकिन ये 140 टोटल 156 कंट्रीज में से हमारा रैंक आया था। इस बार 146 में से 135 जो है नंबर है, और नंबर वन जो कंट्री है इसमें आइसलैंड ही है। और हमारे अगर हम आस पड़ोस की बात करें तो भाई हमारे लिए खुशी की बात यही है कि भाई हम जो है ईरान से जो है थोड़ा सा मतलब बेहतर है, ठीक है, हम पाकिस्तान से बेहतर है, अफगानिस्तान से बेहतर है, तो भाई खुशी की बात है, है ना, इन तीन कंट्री से, ठीक है। और बात करें बांग्लादेश से पीछे है, नेपाल से पीछे है, इवन श्रीलंका भी हमसे बेहतर है, श्रीलंका से भी, श्रीलंका का रैंक दोस्तों 110 है, भारत का 135 है, मालदीव 117 है, भूटान 126 है। तो भाई इन चारों के बारे में हम बात करें तो कई कंट्रीज जो है छोटे कंट्रीज हैं, पॉपुलेशन कम है दोस्तों, तो ऑब्वियसली बात है यहां पर इनकी परफॉर्मेंस हमसे ज्यादा बेहतर आ पाती है। भारत की पॉपुलेशन जो है बहुत ज्यादा है, वेरिएशन ज्यादा है दोस्तों, जो है गरीबी का जो स्तर है वो मतलब हम सोच भी नहीं सकते ना उत्तर भारत में रह के कि किस तरह की गरीबी और कई ऐसे प्रदेशों में है जो पाई जाती है। तो भाई साथ ही साथ लास्ट में आपको बता दूं, ये जो ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स की मैं बात कर रहा था भाई, इसको हर साल जो है वो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम है, ये संस्था रिलीज करती है दोस्तों। इसके दोस्तों पैरामीटर्स को जो है आर एन डी करके ये रैंकिंग प्रोवाइड करती है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जिसका गठन दोस्तों 1971 में किया गया था, इसके फाउंडर थे क्लोस श्वाब और फिलहाल जो चेयरपर्सन है वो है बोर्गे ब्रेंडे, और इसका हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड के शहर कोलोग्नी पहली बार सुन रहा हूं मैं तो, ठीक है, ज्यादातर हम जनेवा सुनते हैं दोस्तों, ल्यूसेन सुनते हैं, ठीक है। तो ये जो शहर है क्लोगनी में जो है इसका जो है हेडक्वार्टर स्थित है और उस टाइम के German engineer and economist Klaus Schwab ने है इसकी स्थापना 24 जनवरी 1971 को की थी दोस्तों। एक international non government and lobbying organisation है दोस्तों जो है, जिसका एक हेडक्वार्टर जिनेवा में है, लेकिन मुख्य जो इसका हेडक्वार्टर है वो क्लोगनी स्विट्जरलैंड में है। तो ये सभी पॉइंट्स आई होप सो आपको सही से समझ आ गए होंगे। और भाई यहाँ पर जो है शीतल लिख रहे हैं कि सर कंट्री को पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग डिवाइड करना चाहिए। हाँ जी बिल्कुल, ठीक है, फिर हम काफी आगे आ जाएंगे, है ना। तो भाई जो है हर एक को अपने अपने अकॉर्डिंग ही जो है गिनती करनी है, है ना। तो भाई वैसे तो नहीं पॉसिबल, तो जो है तो बाकी इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स 121 और बड़े सारे इंडेक्सेस हैं बच्चों ने बता भी दिए हैं। फिर चलेंगे जी आज के अगले प्रश्न पे दोस्तों। अगला जो क्वेश्चन है वो एक अवार्ड से जुड़ा है। तो भाई जापान का ये अवार्ड जिसका नाम है order of the rising sun जो है रिसेंटली मतलब इस साल के लिए ये किसे दिया गया है? तो भाई ये जो ऑर्डर है order of the rising sun दोस्तों ये आमतौर पे देशों के रिश्तों को बेहतर करने के लिए, ह्यूमैनिटी के लिए कुछ बेहतर सर्व करने के लिए, या फिर दोस्तों जो है आपने इंटरनेशनल जो रिलेशंस हैं जापान के साथ बेहतर करने में कोई भूमिका निभाई हो, तो इस तरह के व्यक्ति को हर साल दिया जाता है। तो यहां पर जो ऑप्शंस हैं, शिव कुमार है, तपन सिन्हा है, नारायण कुमार है, या फिर इनमें से कोई भी जो ऑप्शन बिल्कुल दुरुस्त नहीं है जी। तो भाई नेक सिंह भी कुछ लिख रहे हैं कि sir you are right, I mean ये मेट्रो देखने लायक है और हाउ इट इज पॉसिबल, बिल्कुल ठीक है। तो वही बच्चों के जो उत्तर आ रहे हैं जी, ठीक है, और भाई साथ ही साथ स्टूडेंट्स जो हैं शेयर लाइक भी कर रहे हैं सेशन। तो भाई जो है आपका जो उत्तर है भी नारायण कुमार जी बिल्कुल दुरुस्त है जी। तो सबसे पहले तो नारायण कुमार जी की तस्वीर देख लेते हैं दोस्तों। उम्र काफी लग रही है नारायण कुमार जी की दोस्तों, उम्र जो है काफी है भी, मुझे पता नहीं इनके बारे में कुछ ज्यादा लिखा है कि नहीं, ठीक है। तो भाई इनके बारे में वैसे लिखा नहीं, वैसे दोस्तों बता दूं मैं आपको इनकी उम्र के बारे में कुछ नहीं लिखा, लेकिन मैं बता दूं इनके बारे में दोस्तों ये जो है वैसे देखने में एक साधारण व्यक्ति ही लग रहे हैं, लेकिन जो है बात करें इससे पहले दोस्तों वो भारत और जापान की chamber of commerce and industry ये जो ऑर्गेनाइजेशन है दोस्तों इसके वो चेयरमैन है और सीआईआई के कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री के फॉर्मर प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं। दो तीन दिन पहले ही बात की थी ना, सीआईआई के भी चेयरमैन भी बने, कौन जल्दी से नाम बता दो आप, हाँ जी ठीक है, तो इसके चेयरमैन भी रह चुके हैं। तो भाई जो अब इन्होंने भारत और जापान में दोस्तों जो है फ्रेंडशिप, गुडविल, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग जो को लेकर जो है काफी काम किया है, जिस वजह से दोस्तों जो है इनको ये अवार्ड है जिसका नाम है order of the rising sun जो है इससे नवाजा गया है। तो ही to the vice chairman to the Sanmar group. तो दोस्तों इनका जो कंपनी है, इनकी जो ऑर्गेनाइजेशन है, खुद की इंडस्ट्री है, उस ग्रुप का जो नाम है वो है सनमार ग्रुप और वो चेन्नई स्थित है और भारत और जापान के रिश्तों को बेहतर करने में, व्यापार को इंक्रीज करने में इनकी काफी जो है भूमिका रही है। तो order of the rising sun, यहां पर थोड़ा सा मैं बताना चाहूंगा इस अवार्ड के बारे में भी दोस्तों। ये जो अवार्ड है इसकी स्थापना 10 अप्रैल 1875 को जो है की गई थी। और दोस्तों ये जो अवार्ड है, जैसे कि मैं ऑलरेडी बता चुका हूं आपको, सिविल सर्विसेज या मिलिट्री सर्विसेज या फिर सोशल सर्विसेज या फिर दोनों देशों के रिश्तों को बेहतर करने के लिए जिन्होंने काम किया है तो उसको ये अवार्ड है दोस्तों हर साल दिया जाता है। और इसकी जो स्थापना है दोस्तों उस टाइम पीरियड के जो जापान के राजा थे, एम्परर थे, माइजी, हाँ जी M E I J I, Meiji ने जो है इसकी शुरुआत की थी। तो दोस्तों इस अवार्ड में जो है आप देख रहे होंगे इस तरह का ये अवार्ड है, ठीक है। और भाई ये अवार्ड आप देख रहे होंगे वर्चुअली तौर पे जो है नारायणन जी को, मैं नाम एक बार फिर देख लेता हूं, नारायणन कुमार जी को दिया गया है। इसके अलावा हम अवार्ड्स की बात कर ही रहे हैं तो आपको जरूर पता होना चाहिए दोस्तों, जो शिंजो एबे थे उनको 2021 में भारत का दूसरा सबसे बड़ा अवार्ड है पद्म विभूषण, ये दिया गया था। और साथ ही साथ हमने कल या परसों भी पढ़ा था दो दिन पहले कि भाई जापान का जो सबसे सर्वोच्च अवार्ड है, जापान का जैसे भारत का भारत रत्न है, तो इनका जो सबसे सर्वोच्च अवार्ड है जिसका जो नाम है दोस्तों that is यहाँ पर जो है लिखा भी हुआ था यहाँ पर हाईएस्ट, हाँ जी दोस्तों, जिसका नाम है ऑर्डर ऑफ द क्राइसेंथेमम। मैं रिपीट करता हूं दोस्तों, इसका नाम है ऑर्डर ऑफ द क्राइसेंथेमम. और जो है दोस्तों इनकी मृत्यु के बाद, इनके मर्डर के बाद जो है जापान का सबसे सर्वश्रेष्ठ जो सबसे सर्वोच्च अवार्ड है उनसे जो है इनको नवाजा भी गया था। शायद कल ही इनका अंतिम संस्कार हुआ है, कल या परसों, और उससे पहले ये जो अवार्ड है दोस्तों इनको है जापान की गवर्नमेंट ने अनाउंस भी कर दिया था। तो शिंजो एबे जापान के लॉन्गेस्ट सर्विंग प्राइम मिनिस्टर 2012 से 2020 तक, पिछले हफ्ते दोस्तों इनकी गोली मार के हत्या कर दी गई थी। और जापान में दोस्तों एक खलबली मची हुई है क्योंकि दूसरे विश्व युद्ध के बाद ऐसी कोई घटना बड़े स्तर पे वहां पर कभी नहीं हुई। तो ये सारे जो अवार्ड जापान से जुड़े हुए थे और भाई ये आपको बता चुका हूं। और जापान की कैपिटल टोक्यो है। और इसके अलावा दोस्तों जो जापान है हमारा अच्छा मित्र है, हिमाचल में एग्रीकल्चर को लेकर दोस्तों हमारे कई तरह के गठबंधन हैं। इसके अलावा बुलेट ट्रेन को लेकर है उन्होंने दोस्तों भारत को सॉफ्ट लोन दिया हुआ है। सॉफ्ट लोन का मतलब होता है कि भाई जब आपको लंबे समय तक ज्यादा पैसा कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे दिया जाए तो उसे हम सॉफ्ट लोन बोल देते हैं। तो भाई नेताजी अवार्ड है also given to Shinzo Abe. दोस्तों बहुत बढ़िया दिया नेताजी का, क्योंकि 125वीं सालगिरह थी इस साल, तो ये अवार्ड भी जो है शिंजो एबे को भारत और जापान के रिश्तों को बेहतर करने के लिए दिया गया था। बहुत बढ़िया। हाँ जी, आगे चलेंगे दोस्तों अगले प्रश्न पे। उससे पहले चाहूंगा मैं एक प्रश्न पूछना चाहूंगा, पता नहीं मुझे क्यों लग रहा है आज मैं जो है काफी सारी जो चीजें हैं दोस्तों बोल रहा हूं, मतलब लगातार बोल रहा हूं, बिना किसी जो है रुकावट के बोल रहा हूं। मुझे लगता है कि गला भी अब ठीक हो ही चुका है। तो भाई सब कुछ समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा? आदि मानव भी आ गए हैं काफी दिन बाद, आपका भी स्वागत है जी, ठीक है, क्योंकि पिछले 20-30 मिनट से मैंने सांस ही नहीं लिया, तो पूछना चाहूंगा सब कुछ ढंग से समझ आ भी रहा है कि ऊपर से जा रही हैं चीजें, खासतौर पे जो नए विद्यार्थी हर रोज हमसे जुड़ते हैं उनसे जरूर जो है मैं जल्दी से पूछना चाहूंगा। हाँ जी, ठीक है, जरूर जो है जो भी आपको लग रहा है साथ साथ उत्तर दें, सेशन शेयर लाइक के साथ साथ जरूर करते रहें। भाई अगला क्वेश्चन जो है वो जुड़ा है दोस्तों, जुड़ा है कि भाई इनमें से जो है एक नया लोगो जो है एक ऑर्गेनाइजेशन ने लॉन्च किया है, गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन ने। तो भाई ये कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जिसने लोगो जो है चेंज किया है? इसरो, डीआरडीओ, सीएसआईआर, प्रसार भारती। तो भाई ऊपर से जा रहा है, काफी टाइम बाद आया। हाँ जी, कोई बात नहीं आदि मानव जी, आप जो है स्थिर रहें, सब कुछ अच्छे से समझ आएगा। तो भाई कहते हैं ना कि नाम में क्या रखा है ना, तो भाई जो है नाम में भी वैसे तो बहुत कुछ रखा होता है। तो भाई यहां पर जो हम बात कर रहे हैं लोगों में क्या रखा है, तो भाई आजकल लोगों को लेकर बड़े विवाद हैं भारत में, है ना, सभी को पता होगा। रिसेंटली प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने नई जो पार्लियामेंट की बिल्डिंग है दोस्तों जो बनी है, उसकी छत पर, उसकी रूफ पर जो है एक भारतीय नेशनल एम्बलम का जो ब्रॉन्ज का एक जो दोस्तों जो है मूर्ति जो है लगाई है, उसको लेकर काफी विवाद है, ठीक है। तो वही मैं जो है उसके बारे में भी बात करूंगा अभी बड़ी जल्दी से आपसे। और भाई ये जो नया जो जो लोगो है दोस्तों वो रिसेंटली प्रसार भारती ने जो है दोस्तों इसको जारी किया है। प्रसार भारती आजकल तो मुझे लगता है हम इतना इंपॉर्टेंस नहीं देते इसे, चाहे दोस्तों रेडियो की बात हो, चाहे दिल्ली दूरदर्शन की बात हो। एक जमाना हुआ करता था कि हमारे जैसे लोग, ठीक है, इंतजार करते थे संडे की उस मूवी का दोस्तों, चाहे वो बड़े सारे सीरियल्स थे, श्री कृष्णा है, अलिफ लैला है, बड़े सारे ऐसे सीरियल्स हमने देखे हैं बचपन में दोस्तों। शायद अब के जो बच्चे उसको उन उस तड़प को ना समझ पाए जब दिनों का एक मतलब था कि इस दिन ये प्रोग्राम आएगा, उस दिन ये प्रोग्राम आएगा। तो अब इन्होंने थोड़ा सा रेनोवेशन किया अपने आप को, थोड़ा सा जो है अपने आप को बेहतर करने की कोशिश की। तो दोस्तों सबसे पहले तो हम लोगो देख लेते हैं। तो भाई ये लोगो पहले हुआ करता था आमतौर पे दोस्तों, जब हम जो न्यूज आया करती थी तो न्यूज के वक्त जो है उसकी स्टार्टिंग में इसे देखते थे और अलग-अलग टाइम पे भी अपनी जो है एक दोस्तों एडवर्टाइजमेंट करता रहता था दूरदर्शन। तो अब इन्होंने क्या किया दोस्तों, ये जो है ये तो सेम ही रखा, लेकिन इसके अंदर दूरदर्शन लिखने की बजाय यहां पर भारत का जो दोस्तों जो हमारा जो नक्शा है, जो मैप है, तो वो इन्होंने लगा दिया। और उसके अंदर दोस्तों ये जो ऑल इंडिया रेडियो का हम बात करते हैं ना, तो यहाँ पर दोस्तों इसका जो स्टैंड है, जो माइक स्टैंड होता है जिसपे वे बोलते हैं रेडियो वाले, तो वो लगा चुके हैं। तो यहाँ पर लिख दिया प्रसार भारती, यहाँ पर पहले लिखा होता था सत्यम शिवम सुंदरम। मुझे उम्मीद है सब बहुत सारे स्टूडेंट्स ने देखा होगा ये, और अब इसको जो है बदल के ये लिख दिया है। तो भाई ये चेंज है, इसको याद रखें। दूसरा हम बात कर रहे थे प्रसार भारती की, इसके बारे में थोड़ी बेसिक सी इंफॉर्मेशन ले लें प्रसार भारती के बारे में। दोस्तों प्रसार भारती का जो गठन है उन्नीस में किया गया था दोस्तों। और जो है फिलहाल इसके जो सीईओ हैं शशि शेखर जी हैं, हेडक्वार्टर इसका दिल्ली में है और इसके अंडर जो एजेंसीज अलग अलग तौर पे काम करती हैं दोस्तों, ऑल इंडिया रेडियो हो या फिर दूरदर्शन हो। हालांकि दोस्तों इनका गठन अलग अलग टाइम पीरियड में हो चुका था। जैसे मैं दूरदर्शन की बात करूं तो 1959 में इसका गठन हो ही चुका था, लेकिन अब जो है जब 97 में प्रसार भारती का गठन हुआ तो ये दोनों एजेंसीज जो है इसके अंडर है कर दी गई थी। और दोस्तों ये स्टैच्यूटरी ऑटोनॉमस बॉडी है, इसका मतलब है स्टैच्यूटरी ऑटोनॉमस बॉडी का मतलब है कि इसको एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के तहत इसका गठन किया गया है दोस्तों। और जो है Doordarshan television network, all India radio, इससे पहले जो आजाद जो है ministry of information and broadcasting के अंडर काम किया करते थे, अब जो है उन्नीस सौ सत्तानवे के बाद उनको इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग से निकाल के प्रसार भारती के अंडर है कर दिया गया था। तो दोस्तों ये सारी जो जानकारी है जो मैंने अभी यहां से आपको दी है वही सेम टू सेम है। फिर जो है हम बात करते हैं थोड़ी सी कंट्रोवर्सी की, तो वही कंट्रोवर्सी ये है, ठीक है, कि भाई यहां पर कहा जा रहा है कि ये जो नया शेर है जो मोदी जी ने चेंज कर दिया, ये ज्यादा धारत है, ये जो है ज्यादा जो है खूंखार लग रहा है, ये जो है आपकी एक क्रूरता को जो है वो दर्शा रहा है। यहां पर उसके अलावा यहां पर कुछ लिख रहे हैं जतिन जी, सर एक वीडियो डेली या वीकली हिमाचल, बिल्कुल जी बिल्कुल। मैं आपसे सभी से बच्चों से एक निवेदन करना चाहूंगा स्टूडेंट से कि भाई अपने ये जो विचार हैं, अपने जो सजेशन है, मुझे जरूर ना after the class comments box में जरूर दिया करें, तो क्योंकि यहां पर जल्दी जल्दी पढ़ना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। हाँ जी ठीक है, तो इसका जरूर ध्यान रखें। और भाई विपक्ष का कहना है कि जो पहले का जो हमारा जो नेशनल एम्बलम है दोस्तों, स्तंभ है, तो यहां पर जो शेर है वो आत्मविश्वास से जो है भरा हुआ है, वो जो है आत्मनिर्भरता से भरा हुआ है, वो जो है दोस्तों देश की प्रतिष्ठा को, सम्मान को दर्शा रहा है। लेकिन ये जो नया जो नेशनल एम्बलम है, जो वो कह रहे हैं कि मोदी जी का जो नेशनल एम्बलम है, तो इसमें उनका जो हंकार है, उनका अभिमान है, उसको जो है दिखाया जा रहा है। तो भाई इस तरह की चर्चाएं चल रही हैं। मुझे पर्सनली तौर पे दोस्तों ये लगता है, ठीक है, मेरा जो इसमें विचार है, तो मैं मुझे लगता है कि भाई देखो जब ये बन रहा होगा ये जो ब्रॉन्ज का स्टेच्यू, तब कौन सा जो है गवर्नमेंट मतलब प्रधानमंत्री जी गए होंगे वहां पर उसको देखने हुए। मुझे लगता है कि ये जो जिस भी कंपनी को कॉन्ट्रैक्ट मिलता है या जो भी ऑर्गेनाइजेशन ने इसका गठन किया होगा, उसने कभी सोचा ही नहीं होगा। उनको लगा होगा शेर बना दो जैसा भी है, है ना, जि, जिस तरह शेर की जो प्रतिमा होती है और उसको बना के वहां पर जो है अनवील कर दो। क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि आज से कुछ टाइम पीरियड पहले मुझे याद है नेताजी सुभाष चंद्र बोस का दोस्तों एक सरकारी जो है एक बिल्डिंग में उनकी फोटो का अनावरण हुआ था, और वो जो फोटो थी आ, आ, हमारे जो नेताजी सुभाष चंद्र बोस की, अब वो पता नहीं किसकी गलती थी दोस्तों, वो फोटो भी ओरिजिनल सुभाष चंद्र बोस की बजाय दोस्तों जो हमारे एक एक्टर हैं वो मुझे नाम नहीं याद आ रहा, राव राव है, तो दोस्तों उन्होंने जो सुभाष चंद्र बोस का जो एक किरदार निभाया था, तो उस फ़िल्म का जो फ़ोटो था सुभाष चंद्र बोस का, उसको वहाँ पर लगा दिया गया था। तो भाई उस वक्त भी मतलब बड़ी हैरानी की बात थी कि भाई बड़े स्तर पे ऐसी गलतियाँ कैसे हो जाती हैं कि ओरिजिनल सुभाष चंद्र बोस राजकुमार राव, हम बता भी दिया जतिन शर्मा ने, तो राजकुमार राव की फ़ोटो लगा दी थी जो उन्होंने सुभाष चंद्र बोस में जो रोल निभाया था। तो अब यहाँ पर जो है शेर की बात आ गई, तो मुझे लगता है कि जो एजेंसी इनको बना रही है तो उसको उसमें थोड़ी गड़बड़ लग रही है। अब ऑब्वियसली बात है, अब सरकार कहेगी भी क्या, अब गलती अगर मानेगी तो उसमें भी एक दिक्कत आएगी। तो मुझे लगता है कि अब इसको बड़ी जल्दी दो चार दिन चलेगा और दबा दिया जाएगा। तो दोस्तों लोगों में भी बहुत कुछ रखा है, बड़ी सारी राजनीति रखी है, तो भाई लोगो जो है अब प्रसार भारती का भी उसमें बदलाव कर दिया गया है। तो भाई चलेंगे आगे, और भाई यहाँ पर जो है साथ साथ हाथ कटवा दिए होंगे, और भाई पहले शेर पिंजरे में रहता था, अब न्यू इंडिया का शेर है, देवाशीष बोल रहे हैं। क्रोनोलॉजी समझो आप, chronology Amit Shah very good. और भाई सर कंट्रोवर्सी चाहिए होती है आजकल तो सबको, फिर रीजन तो खुद ही बना लेते हैं। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अगले प्रश्न पे। पांचवा जो प्रश्न है वो जुड़ा है कि इनमें से कौन सा प्रदेश है जिसने अपने यहाँ पर नॉलेज इकोनॉमी मिशन प्रोजेक्ट जो है दोस्तों उसकी शुरुआत की है, ताकि प्रदेश में 20 लाख नई जॉब्स दी जा सके। 20 लाख दोस्तों जो है, मैं यहाँ पर बड़ा आंकड़ा दिया है, ठीक है, 20 लाख। तो अब ये जो है दोस्तों नॉलेज इकोनॉमी मिशन प्रोजेक्ट के तहत, तो इसका जो उत्तर तो केरला, तमिलनाडु, कर्नाटका या उड़ीसा, जल्दी से इसका उत्तर दे दें आप। और इसका जो उत्तर अभी आ भी रहा है और चल रहा है पूरे इंडिया में, बिल्कुल इसका जो उत्तर है दोस्तों दुरुस्त है जी, केरला की हम बात कर रहे हैं। और सबसे पहले तो हम देख लें ये जो केरला नॉलेज इकोनॉमी मिशन है, इसको शॉर्ट फॉर्म में मैं लिख सकता हूं के के ई एम। तो दोस्तों ये है क्या? तो दोस्तों ये जो Kerala development and innovation strategy council है, ये इसका एक इनिशिएटिव है। मैं रिपीट करता हूं, केरला में एक ऑर्गेनाइजेशन है Kerala development and innovation strategic council, उसके द्वारा कृत किया गया दोस्तों ये एक इनिशिएटिव है केरला नॉलेज इकोनॉमी मिशन। और इसका मकसद क्या है दोस्तों, ताकि केरला में एम्प्लॉयमेंट दी जा सके पढ़े लिखे बच्चों को, ताकि transforming the state of Kerala into a knowledge society which will produce, consume and transact knowledge for its own social and economic, जिससे कि सामाजिक तौर पे और इकोनॉमिक तौर पे जो है पूरे प्रदेश का डेवलपमेंट हो सके। तो उसका मकसद है, ऑब्वियसली बात है रोजगार बढ़ेगा दोस्तों, जो है ऑब्वियसली बात तरक्की होगी, रोजगार तभी बढ़ पाएगा जब एजुकेशन आएगी, एजुकेशन तभी आएगी दोस्तों जब एजुकेशन को लेकर जो है जॉब ओरिएंटेड एजुकेशन है बच्चों को प्रोवाइड की जा सके। लेकिन उसके साथ ही साथ इन्होंने कहा कि भाई सामाजिक तौर पे भी जो है हमें बच्चों को समृद्ध रखना है, उनकी सामाजिक जो है शिक्षा है वो भी है बेटर करनी है। तो भाई ये सभी चीजें, इसके साथ साथ आपको एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज बताना चाहूँगा दोस्तों, तो ये पूरा का पूरा जो प्रोजेक्ट है इसके लिए सबसे पहले केरला के विद्यार्थियों को, केरला के जो जो एजुकेटेड अनएम्प्लॉयड है उनको अपने आप को ये एक दोस्तों पोर्टल है, डिजिटल प्लेटफॉर्म है जिसका नाम है कुदुम्बश्री।
मैं रिपीट करता हूं, इसका नाम कुदुम्बश्री। तो कुदुम्बश्री पे अपने आप को रजिस्टर करना होगा और उसके बाद ही दोस्तों जो है उनको पूरी की पूरी जो जानकारी है, अलग अलग जो जॉब्स हैं केरला में, इंडस्ट्री से जुड़ी हो, प्राइवेट हो, सरकारी हो, तो उनके बारे में जो अवेयरनेस है तभी उनको इस पोर्टल के के तहत है दोस्तों दी जा सकेगी। और ये अब इसका दूसरा फेज है, शुरुआत हो चुका है। Kudumbashree will initially register those in the, जिनकी उम्र दोस्तों 21 से 40 वर्ष है, सबसे पहले उनको जो है वो रजिस्टर करेगी। और जो है अभी who have under graduate, post graduate and the diploma and ITI qualified है। और दोस्तों इसके तहत लगभग जो है यहां पर कहा गया है कि पांच लाख, यहां पर मुझे लग, लगता है कि तिरपन लाख, हाँ जी ऑब्वियसली बात है दो, दोस्तों <laughs> अनएम्प्लॉयड की संख्या काफी ज्यादा है। मैं यही देख रहा था पांच लाख है या तिरपन लाख है, तो ये तिरपन लाख है। तिरपन लाख जो जॉब सीकर्स हैं केरला में, तो सबसे पहले जो पढ़े लिखे जो जो जॉब सीकर्स हैं उनको जो है रोजगार दिया जाएगा। और पढ़े लिखे की डेफिनेशन भी दे दी है कि भाई चाहे वो अंडर ग्रेजुएट हो, चाहे वो ग्रेजुएट हो, चाहे उसने आईटीआई की हो या फिर उसने डिप्लोमा किया हो, तो इनको जॉब देने में हम है थोड़ी प्राथमिकता रखेंगे। और जो है दोस्तों केरला की बात हो चुकी है जी, बढ़ेंगे अगले प्रश्न पे। केरला की जब बात हुई ना, इतने बड़े बड़े जो है कुछ लिख दिए स्टूडेंट्स ने, इतना कुछ लिख दिया कि sir pink protection scheme Kerala government, इसके कृषि कर्मा प्रोजेक्ट, हाँ जी हाईटेक फार्मिंग केरला, बहुत बढ़िया, silver line project, lowest maternal mortality rate, Kerala से भर भर के पॉइंट्स आ रहे हैं। भाई नए विद्यार्थियों को बोलना चाहूंगा कि भाई ये भर भर के ये जो आ रहे हैं ना, इनको लिख लो, पढ़ लो, हाँ जी ठीक है, या इनको कॉपी कर लो अगर लैपटॉप से अगर कर रहे हो तो, हाँ जी ठीक है, बड़े काम की चीज है। ये एक ऐसा मंच है Civilstap Himachal का दोस्तों, जहां पर आप जो है अगर एक महीना भी करंट अफेयर पढ़ गए मेरे साथ, उम्मीद करूंगा दोस्तों, श्योर करता हूं पिछले छह सात महीने का करंट अफेयर आपको वैसे ही रिवाइज हो जाएगा। और रिवीजन की अलग अलग क्लासेस तो चल ही रही हैं। इस सैटरडे भी दोस्तों सुबह सवा दस बजे ना भूलना, उस दिन आएंगे और पूरे के पूरे जो है जून के करंट अफेयर कंप्लीट कर देंगे जो रहे हैं पिछले हफ्ते। छठा प्रश्न दोस्तों, छठा प्रश्न है जो डिस्ट्रिक्ट क्लाइमेट चेंज मिशन जो है इनमें से किस प्रदेश ने है लॉन्च किया है इस प्रदेश के सभी डिस्ट्रिक्ट्स में। तो दोस्तों डिस्ट्रिक्ट क्लाइमेट चेंज मिशन का जो मकसद है डिस्ट्रिक्ट क्लाइमेट चेंज मिशन का दोस्तों, ताकि हर एक पूरे प्रदेश में, पूरे डिस्ट्रिक्ट में, ये जो जिस डिस्ट्रिक्ट हमने प्रदेश की बात कर रहे हैं दोस्तों कि तमिलनाडु की, तमिलनाडु इसका उत्तर है, उसमें टोटल 38 डिस्ट्रिक्ट हैं और हर एक जो दोस्तों जो है स्टेट में वहां पर ग्रीन हाउस इफेक्ट कितना ज्यादा है, एयर पोल्यूशन दोस्तों किस स्तर तक है, लोगों की जीवन शैली में दोस्तों जो है कितना जो है जो पोल्यूशन की वजह से उनके हेल्थ कंसर्न्स कैसे हैं, तो इसकी पूरी जो जानकारी है इस मिशन के तहत जिसका नाम रखा है DCCM, district climate change mission, उसके तहत ली जाएगी। तो दोस्तों ये 38 डिस्ट्रिक्ट है। वैसे यहां पर जल्दी से बता दूं, भारत में सबसे ज्यादा जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो यूपी में है लगभग दोस्तों मुझे लगता है 75 है और सबसे जो कम डिस्ट्रिक्ट्स की जो संख्या है वो गोवा में है, जो कि दो है। तो mission will help strength the government climate response at the grass root. इसमें दोस्तों जो है स्ट्रॉन्ग पॉलिसी बना सकेंगे एनवायरमेंट को लेकर, दोस्तों अपनी स्ट्रेटजीज बना सकेंगे ताकि ग्रीन हाउस इफेक्ट को है रिड्यूस किया जा सके। और ये सभी तभी पॉसिबल है जब प्रदेश के हर डिस्ट्रिक्ट की अलग अलग जो रिपोर्ट है वो गवर्नमेंट के पास होगी। तो दोस्तों तमिलनाडु काफी अच्छे स्तर पे, अब देखो एनवायरमेंट वाइज इस तरह की स्ट्रेटजीज मैंने तो कम से कम नहीं सुनी उत्तर भारत में या कहीं जो है हम कहीं और प्रदेश में देख सकें, तो तमिलनाडु ये काफी अच्छा काम कर रहे हैं। और ताकि यहाँ पर दोस्तों या टेक्नोलॉजी हो या हर तरह के जो व्हीकल्स को लेकर, एनर्जी को लेकर जो है जो नेचुरल जो तरीके हैं अपनाए जा रहे हैं रिन्यूएबल एनर्जी को लेकर, या फिर जो, जो मैं बात कर रहा था शुरुआत में 1700 जो इलेक्ट्रिक चार्जिंग स्टेशन उनमें भी बड़े स्तर पे दोस्तों जो है तमिलनाडु में है वो इनोग्रेट हुए हैं। तो वही बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका मैं नाम एक बार रिपीट जरूर करना चाहूंगा, DCCM मतलब डिस्ट्रिक्ट क्लाइमेट चेंज मिशन। और आज का जो हमारा आठवां जो प्रश्न है दोस्तों, सातवां प्रश्न है, ये जुड़ा है CAQM से। CAQM का मतलब है commission for air quality management. तो एयर क्वालिटी का तो हमने जो जिक्र है कुछ दिन पहले भी किया था। Commission for air quality management दोस्तों इसमें दो पॉइंट्स हैं। पहला पॉइंट है कि इसमें clean power and transport among the fundamentals to deal with air pollution दोस्तों जो है in the national capital region and adjoining areas. तो इस रिपोर्ट में, ये जो रिपोर्ट है जिसको हमने CAQM जो है नाम दिया है, commission for air quality management, तो इसमें जो दिल्ली और दिल्ली के आसपास का इलाका दोस्तों जिसको NCR कहा जाता है, जिसको जो है नेशनल कैपिटल रीजन कहा जाता है, दिल्ली है, गुड़गांव है, नोएडा है, जो है फरीदाबाद है, तो भाई इसमें जो है किस तरह के जो प्रयत्न किए जा रहे हैं ताकि एयर पोल्यूशन से है दोस्तों डील किया जा सके। और दूसरा यहां पर इन्होंने कहा है कि अगर यहां पर AQI एयर क्वालिटी जो दोस्तों इंडेक्स है अगर वो 450 से ज्यादा है तो उसे सिवियर प्लस, बहुत ही ज्यादा खतरनाक सिचुएशन है, सिवियर प्लस है, वो नाम दे दिया जाएगा। तो ये रिपोर्ट है जो, ये जो कमीशन है commission for air quality management, इसके तहत ये दोनों जानकारी दी गई है। तो भाई यहां पर जो है आप बताएंगे करेक्ट कौन सा है, पहला, दूसरा, दोनों ठीक है दोनों गलत, तो जल्दी से बता दें। और इसका जो उत्तर है जी दोनों जो है दुरुस्त है, बिल्कुल जो दोस्तों जो, जो दुरुस्त है। यहाँ पर जो है इसके बारे में थोड़ी सी एक्स्ट्रा जानकारी ले लेते हैं। सबसे पहले CAQM, ये commission for air quality management दोस्तों इसका जो गठन है वो 2021 में अगस्त महीने में किया गया था, एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के तहत गठन किया था, इसीलिए दोस्तों स्टैच्यूटरी बॉडी है। और मेन इसका जो मकसद है ताकि पर्यावरण को लेकर दोस्तों मॉनिटरिंग की जा सके, मैनेजमेंट की जा सके और किस तरह से भविष्य में हम खासतौर पे मेट्रो सिटीज में है, एनसीआर जैसे इलाके में डील कर पाएंगे दोस्तों पोल्यूशन को लेकर, इसका जो निर्माण है इस वजह से किया गया था। और यहां पर जो है सभी जानकारियां जैसे मैं बता चुका हूं दोस्तों, एक्ट ऑफ पार्लियामेंट 2021 में आया, और ये सभी जानकारी यहाँ पर दी गई हैं। और और साथ ही साथ एनसीआर के साथ लगते जो स्टेट हैं पंजाब, हरियाणा, यूपी, राजस्थान, इनको भी इस जो है रिपोर्ट के अंदर दोस्तों यहाँ पर भी एयर क्वालिटी की जो इंडेक्सेस हैं उनकी जो क्वालिटी की जो मेजरमेंट है साथ साथ कर ली जाएगी। फिर जो है हम चलेंगे आज के लास्ट प्रश्न पे। लास्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों वो है प्लास्टिक सर्जरी डे जो है कब ऑब्जर्व किया जाता है, और इसका जिक्र हम इस वजह से कर रहे हैं क्योंकि दोस्तों एम्स ने जो है अपनी एक स्टेटमेंट दी है, अपनी एक रिपोर्ट में कहा है कि सुश्रुत को लेकर जो है दोस्तों नई जो जो एक टीम का गठन होगा जिसमें उनके द्वारा की गई बड़ी सारी जो आर एन डीज हैं उनके द्वारा दोबारा से है दोस्तों जो है उनको मेडिकल साइंस में लाया जाएगा। तो सबसे पहले तो हम बात करेंगे क्योंकि प्लास्टिक को लेकर काफी चर्चा है, एक जुलाई से पूरी तरह भारत में आप सभी को पता है कि उसे बंद कर दिया है, उसका एक्सपोर्ट, उसका मैन्युफैक्चरिंग, उसका जो इंपोर्ट है, और भाई इसको जो है लेकर प्लास्टिक सर्जरी जो कि सुश्रुत कहा जाता है ना, भारत के सबसे पहले प्लास्टिक सर्जन थे जो है सुश्रुत जी, तो दोस्तों जो है 15 जुलाई को जो है ऑब्जर्व किया जाता है। तो एम्स जो All India Medical of All India Institute of Medical Sciences है, इसने डॉक्यूमेंट्स ने बताया कि दोस्तों सुश्रुत को लेकर है अब नया जो आर एन डी है भारतीय मेडिकल साइंस में शुरू किया जाएगा। इसके अलावा थोड़ी सी जानकारी हम सुश्रुत के लिए लेते हैं दोस्तों। Was an ancient Indian physician, और आपको याद होगा कि लगभग गुप्तास के टाइम पीरियड में जो है दोस्तों इनकी बड़े सारे इनके द्वारा किए गए बड़े सारे जो रिसर्च वर्क है आज तक भी भारत में आयुर्वेदा में काम आते हैं। और नोन फॉर his Sushruta संहिता, इनकी जो किताब है जिसमें इन्होंने पूरा मेडिकल एजुकेशन के बारे में दोस्तों इंफॉर्मेशन दी है, उसका नाम है सुश्रुत संहिता। और इनके जो पेरेंट्स हैं वो विश्वामित्र हैं, और मेडिसिन, प्लास्टिक सर्जरी और गायनोकोलॉजी, डेंटिस्ट्री या और इसके अलावा दोस्तों ऑब्स्टेट्रिक्स, इनमें जो है माना जाता है कि इनकी जो है एक्सपर्टनेस थे। मतलब आजकल तो दोस्तों एक ही स्पेसिफिक एरिया में एक्सपर्ट हो सकता है, या तो कोई गायनोकोलॉजी में हो सकता है, या फिर वो डेंटिस्ट हो सकता है, या फिर प्लास्टिक सर्जरी, सभी जो डिसिप्लिन में इनकी जो एक्सपर्टनेस थी, और इनको फादर ऑफ सर्जरी या और फादर ऑफ प्लास्टिक सर्जरी भी कह दिया जाता है। और दोस्तों ये पूरी की पूरी रिपोर्ट है, और दोस्तों ये एम्स जो है इन्होंने एसोसिएशन ऑफ प्लास्टिक सर्जन्स के साथ मिलकर 15 जुलाई को, मतलब कल को जो है ये पूरे भारतवर्ष में नेशनल प्लास्टिक सर्जरी डे भी ये ऑब्जर्व कर रहे हैं। और इसके अलावा सुश्रुत जी के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी यहां पर दी गई है। तो दोस्तों ये था हमारा लास्ट प्रश्न, और भाई इसी के साथ जो है आज का जो ये दूसरा सेशन भी खत्म होता है। उम्मीद करूंगा सब कुछ जो है अच्छे से समझ आ ही गया होगा। और भाई Ayurveda day on Dhanteras, very good, SDM Ansi Chaudhary. और भाई जो है अब चलेंगे हम अदर इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स की तरफ। उम्मीद करता हूं सब कुछ जो है अच्छे से समझ आ ही रहा होगा और सब कुछ जो है दोस्तों अच्छे से आपकी अंडरस्टैंडिंग भी हो ही रही होगी। तो भाई Harleen Deol, Kavita Thakur announced in Indian cricket team for Commonwealth Games. Abhishek Pathania, फिक्र मत करो यार, है ना, मैं सब कुछ पढ़ाऊंगा, है ना, ये खबर भी है <laughs> आपको घबराने की जरूरत नहीं है। चलो सबसे पहले इसी खबर से शुरू करते हैं। हाँ जी ठीक है। तो भाई भाई दोस्तों पहली बार ऐसा हो रहा है कि महिला जो क्रिकेट है ना, महिला क्रिकेट को जो है कॉमनवेल्थ गेम्स में है उसको इंक्लूड किया जा रहा है। तो भाई ये खबर है हमारी, है ना। तो भाई ये पूरी टीम ही देख लो तो आप, है ना। तो भाई आपको जो है एक एक प्लेयर की जरूरत नहीं है। तो भाई यहाँ पर जो है जो पूरी टीम है दी है, तो पहली बार है कि भाई महिला क्रिकेट को जो कॉमनवेल्थ गेम्स में इंक्लूड किया जा रहा है। तो भाई इससे पहले सिर्फ एक ही बार था जब पुरुष क्रिकेटर्स को, जो मेंस क्रिकेट को 98 में जो कॉमनवेल्थ गेम्स हुई थी दोस्तों कुआलालंपुर में, मलेशिया में, वहां पर जो है वो भारत के प्लेयर गए थे। और अब क्रिकेट हुई लेकिन महिला क्रिकेट हुई, तो उसके लिए टीम जो है अनाउंस कर दी है। हरमनप्रीत कौर है, स्मृति मंधाना है, तो भाई इनकी जो फेवरेट जो है हरलीन देओल भी है, तो सभी जो है इसमें इंक्लूड किए गए हैं। और दोस्तों इस बार ये जो कहां पर होगी, यूके के बर्मिंघम, बर्मिंघम शहर में है दोस्तों इसका आयोजन किया जाएगा। और बर्मिंघम में जो है कॉमनवेल्थ गेम्स होंगी दोस्तों, इसमें कॉमनवेल्थ कंट्रीज हैं ये सारे के सारे होंगे। और वन, हाँ जी, और सर ये वन डे होगा या टी ट्वेंटी? भाई फिलहाल जो है ये वनडे की ही बात चल रही है, टी ट्वेंटी का अभी इन्होंने ऐसा कुछ विस्तार पूर्वक नहीं कहा। और फिर उसके बाद जो है बाकी न्यूज भी देख लेते हैं, ठीक है, जल्दी से, ठीक है भाई। इसमें पहली जो न्यूज है ये दोस्तों सीधे तौर पे महत्वपूर्ण नहीं है। कावड़ का जो मेला है कोविड की वजह से दोस्तों कम लोगों को आज्ञा मिलती थी, इस बार दो साल के बाद है गवर्नमेंट ने सभी अपने जो है इंतजाम कर दिए हैं। तो हिमाचल प्रदेश से भी बड़े सारे जो शिव भक्त हैं कावड़ लेकर आते हैं, हरिद्वार से, गौमुख से, तो दोस्तों उन सभी को जो है इस बार जो है आज सावन का पहला दिन है, तो कावड़ का ये जो महोत्सव है इस साल दो साल के बाद है उसकी शुरुआत होगी। फिर दूसरा जो पॉइंट है दोस्तों, राजस्थान के जो राजस्थान के जो टाइगर रिजर्व है, मुकुंदा हिल्स टाइगर रिजर्व और दूसरा बूंदी रामगढ़ विश्वधर टाइगर रिजर्व। मैं रिपीट कर देता हूं इन टाइगर रिजर्व के नाम दोस्तों, ये पहले हैं मुकुंदा हिल्स टाइगर रिजर्व और दूसरे हैं रामगढ़ विश्वधारी टाइगर रिजर्व। तो इन दोनों में भी टाइगर सफारी की है शुरुआत होने वाली है। और इसके बारे में दोस्तों जानकारी हमारे ओम प्रकाश बिरला जो लोकसभा के मेंबर राजस्थान से हैं उन्होंने अपने यहां पर दी है। तो राजस्थान में टूरिज्म को लेकर उसे प्रमोट करने के कारण ये टाइगर सफारी की यहां पर शुरुआत की गई। फिर इसके अलावा दोस्तों बांग्लादेश के जो हाई कमिश्नर है to India, high commissioner to India का मतलब है जो भारत की एम्बेसडर हैं दोस्तों बांग्लादेश की तरफ से, तो जो है ये हाई कमिश्नर है वो नए जो बने हैं उनका नाम है मोहम्मद मुस्त मुस्त मुस्तफिजूर रहमान, मोहम्मद मुस्तफिजूर रहमान जो है नाम है। इससे पहले दोस्तों ये बांग्लादेश की तरफ से ही स्विट्जरलैंड में और यूनाइटेड नेशन में जो है ये रिप्रेजेंटेटिव रह चुके हैं। अब ये भारत को जो है भारत बांग्लादेश की तरफ से भारत में ये रिप्रेजेंट करेंगे। इसके अलावा दोस्तों आईएसएसएफ शूटिंग वर्ल्ड कप जिसका जिक्र शायद कल भी किया था, इसमें दोस्तों भारत ने है जो जो मेडल टैली में टॉप जो है स्थान प्राप्त किया है। रिसेंटली ये जो शूटिंग को लेकर जो शूटिंग वर्ल्ड कप है साउथ कोरिया में आयोजित किया गया था। कल भी बात की थी चंडीगढ़ के एक लड़के की दोस्तों जिसका जो नाम है यहां पर तो नहीं लिखा, शायद जो है उसका नाम अर्जुन था और उसने गोल्ड मेडल भी जीता। और यहां पर भारत ने टोटल जो है दोस्तों तीन गोल्ड, चार सिल्वर और एक ब्रॉन्ज मेडल जीत के है यहाँ पर जो है प्रथम स्थान है वो हासिल किया है। फिर उसके बाद हमने जो है इनकी बात कर ही ली है, ठीक है, जो ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं जी। फिर उत्तराखंड भारत का पहला स्टेट है दोस्तों जिसने न्यू एजुकेशन पॉलिसी को इंप्लीमेंट कर दिया है, जो आई थी ना आज से लगभग डेढ़ वर्ष पहले, तो न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020, तो उसका इंप्लीमेंट करने वाला भारत का पहला जो प्रदेश है वो उत्तराखंड हो चुका है। मुख्यमंत्री पुष्कर धामी है, इलेक्शन हार गए थे, उसके बाद बाई इलेक्शन जीत कर हैं दोस्तों, दोबारा से वहां के मुख्यमंत्री बन चुके हैं जी। फिर उसके बाद जो हमारे पीयूष गोयल जी हैं दोस्तों, उन्होंने सत्रहवें national institute of fashion technology, अब ये जो एनआईएफटी है दोस्तों जो है टोटल जो इनकी संख्या सत्रह हो चुकी है और हरियाणा का ये पहला एनआईएफटी है, national institute of fashion technology. तो दोस्तों जो है इसका अनावरण किया रिसेंटली पीयूष गोयल, जो हमारे मंत्री साहब हैं जी पीयूष गोयल, और इनका नाम याद आते ही मुझे जी ट्वेंटी के शेरपा याद आ गए। रिसेंटली पहले ये थे और अब जो है वो अमिताभ कांत जी को है नियुक्त कर दिया गया है। इसके अलावा भाई ये जो तस्वीर दिख रही है आपको वो दिख रही है हमारी एक नई यूनिवर्सिटी की, एक नई सेंट्रल यूनिवर्सिटी की। इस यूनिवर्सिटी का नाम है national institute of rail and transport. दोस्तों ये जो नई जो यूनिवर्सिटी है इसको नाम दिया गया है गति शक्ति यूनिवर्सिटी का, और इसका निर्माण हुआ है गुजरात के वडोदरा में। हमने कुछ ही दिन पहले डिफेंस यूनिवर्सिटी की भी बात की थी जो दोस्तों गांधीनगर में है, और ये जो यूनिवर्सिटी है गति शक्ति दोस्तों हाई स्पीड रेलवे मैन्युफैक्चरिंग के लिए जो है इसका निर्माण किया गया है, और it aims to provide a supply of highly trained personnel and state of the art technology, ताकि हमारे यहां पर ट्रांसपोर्टेशन को लेकर है और बेहतर सुविधाएं हैं भविष्य में दी जा सकें। फिर इसके अलावा दोस्तों बहरीन में अंडर ट्वेंटी रेसलिंग चैंपियनशिप हुआ था और जिसमें भारत ने 22 मेडल जीतकर है जीतकर है यहां पर प्रथम स्थान हासिल किया है। कम से कम ये याद रखें अंडर ट्वेंटी का रेसलिंग कंपटीशन कहां पर हुआ, बहरीन में हुआ, और दोस्तों भारत ने प्रथम स्थान हासिल किया। और इसके साथ दोस्तों यहां पर जो है आखिरी प्रश्न भी खत्म हो गया। उम्मीद करूंगा सब कुछ समझ आया होगा अच्छे से। उम्मीद करूंगा दोस्तों आपको हर एक न्यूज जो समझाने की कोशिश की है समझ आई होगी। दोस्तों जो है आज का समाचार यहीं खत्म, कल फिर कुछ और नई न्यूज लेकर आपके समक्ष सवा छह बजे प्रस्तुत करेंगे दोस्तों। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, पढ़ाई करते रहें, एग्जाम्स बहुत नजदीक।